7 अक्टूबर को जब फिलिस्तीन के आतंके संगठन हमास ने इसराइल पर अचानक हमला बोला तो पिये मोदी ने ट्वीट कर कहा कि इस मुश्किल समय में भारत इसराइल के साथ खड़ा है ये मोदी के इस बयान के बाद हर तरफ हाय तौबा मचे कि शायद भारत ने अपनी विदेश नीती बदल दी है और भारत में फिलिस्तीन के समर्थन वाली गांधी नेहरू और अटल आडवाने की नीती में बड़ा बदलाव कर दिया है अलाकि इसके कुछ दिनों बाद ही भारत ने फिलिस्तीन को लेकर अपनी नीती साफ करते हुए कहा कि वो इस जंग में हमास के खिलाप खड़ा है लेकिन वो फिलिस्तीन के हितों के साथ है भारत ने साफ किया कि वो इस जंग का शांती से समाधान चाहता है भारत ने इसराइल और फिलिस्तीन दो राश्टर से धांत का भी समर्थन किया बीते दिनों जब संयूपते राश्टर में भारत ने इसराइल हमास जंग में बड़े पैमाने पर मारे जा रहे नागरी को और सुरक्षा को लेकर गंभीर चिंता जाहिर की तो इससे साफ हो गया कि भारत इस मामले में किसी एक देश के साथ नहीं बलकि वो शांती के साथ इस मामले के समाधान और इलाके में कनाव को कम करने के पक्ष में है भारत ने इस मामले पर इसराइल और फिलिस्टीन के बीच तनाव कम कर सीधी बाचित फिर से शुरू करने का आगरह किया है भारत ने दो राश्ट्रे सद्धान्त की भी वकालत की है इस कदम से साप हो गया कि ये भारत की गूट नीती है जो युद्ध नीती पर भारी है जरसल भारत हमेशा से आतंगवाद का विरोध करता रहा है वो इस मामले का शांती पूर्म समाधान चाहता है भारत चाहता है कि इसराइल और फिलिस्टीन शांती उपायों के लिए आपस में बाचीत करें और इसका हल निकाले जिससे इस पूरे इलाके में मिर्दोशों का कून बहना बंदो भारत जब two nation theory का समर्थन करता है तो वो दोनों देशों की संप्रभुता का पक्षधर बन जाता है भारत ने गाजा में फिलिस्टीन के आम लोगों के लिए मानविये मदद के रूप में 20 ट्रकों में राहत सामगरी भेजी है गाजा को भेजी गई राहत सामगरी में 32 टन भोजन, सामान जैसे कंबल, टेन, स्लिपिंग बैक्स, दबाईयां और कई सामान भेजे हैं एरफोर्स का सी 17 विमान के राहत सामगरी लेकर मिसर पहुँचा जहां से ट्रकों के जरिये से गाजा तक पहुँचाया गया है भारत ने कहा है कि वो आगे भी गाजा को मानवीय मदद पहुचाता रहेगा एक तरफ आतंगबाद के खिलाफ इसराइल का समर्थन करके और दूसरी तरफ गाजा को संकट के समय में मानवीय मदद पहुचा कर पिये मोदी ने राजधर्म निभाया है पियमोदी की इस कूटनीती से देश के अंदर वो मुसलमान उनकी तारीफ करने लगे हैं जो इसराइल का समर्थन करने पर उनकी आलोचना कर रहे थे वो कह रहे हैं कि पियमोदी ने संकट में घिरे फिलिस्तीनी मुसलमानों को मदद भेज कर नेक काम किया है इसे देखकर तो ऐसा लगता है कि इस कदम से पियमोदी ने मुसलमानों के दिल में थोड़ी बहुत जगह जरूर बनाई है इसे युद्ध के बीच भारत की बड़ी कूटनीतिक जीत के रूप में देखा जा रहा है ताइमस नौन अब भारत डिजिटल की रिपोर्ट